हाजिर हैं एक बार फिर से bitcoin के पंप के साथ। जी हाँ, बावन हज़ार सात सौ के लेवल bitcoin के आप देख पा रहे हैं इस टाइम पे, और ये लेवल रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। 15 मिनट का टाइम फ्रेम है और जैसा हम मॉर्निंग में डिस्कस कर रहे थे कि नया वीक अभी शुरू हुआ है, है ना, नया हफ्ता शुरू हुआ है। मॉर्निंग में क्या हो रहा था, ये मॉर्निंग की स्टार्टिंग हो रही थी, मतलब डंप की, ठीक है, पचास हज़ार नौ सौ तक किलो लगा आए और वहाँ से जो ज़बरदस्त लिक्विडेशन करने के साथ साथ, क्योंकि पंप हम डिस्कस कर रहे थे कि नाइट तक बावन हज़ार या कल तक तिरपन हज़ार लेवल दिख सकता है और बावन हज़ार सात सौ पे आ चुके हैं। फिफ्टी थ्री थाउजेंड डॉलर का bitcoin का हाई है। ये है यहाँ पे वन डे का टाइम फ्रेम, ये है सिक्स आवर का टाइम फ्रेम। एक बड़ी कैंडल यहाँ पे जो पूरा गेम चेंज कर रही है। तिरपन हज़ार एक सौ बीस के हाई लगे हुए हैं और जैसा प्रेडिक्शन था, जैसा एक्सपेक्टेशन था, नए वीक से स्टार्टिंग डंप में करके फंसाया बहुत सारे लोगों को और उनका भी लिक्विडेशन यहाँ पे कर दिया। तो फाइनली bitcoin के प्राइस ऊपर चल रहे हैं, बावन हज़ार सात सौ पे आ चुका है और कहीं ना कहीं एक नया हाई लगाने की तैयारी है। मे बी 54, 55 या 60, ये वाली रेंज अगले दो तीन दिन में दिख जाए, क्योंकि अब मंथ एंड का टाइम है, वीकली कैंडल क्लोजिंग मिल चुकी है, नया वीक शुरू हुआ है तो इस वीक रहेगा मंथली कैंडल क्लोजिंग। तो दो तीन दिन की बात, और बड़ी इंपॉर्टेंट है ये मंथली कैंडल, क्योंकि ये मंथली कैंडल अगर हमको थोड़ा सा और ऊपर क्लोजिंग दे देती है, पचपन साठ पे दे देती है, तो फिर मार्च मंथ में नया ऑल टाइम हाई भी लग सकता है। तो अगले दो तीन दिन में कुछ भी हो सकता है, चांसेस ज़्यादा हैं पंप के, और ये भी हो सकता है कि न्यूट्रल में रहे, 55 तक पहुंच जाए ज़्यादा से ज़्यादा, या 54 तक, ठीक है। और जो क्लोजिंग रहेगी उसी के बेस पे हम बात करेंगे मार्च मंथ की। तो अगले दो दिन तीन दिन जो भी हैं फरवरी के, थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा क्योंकि क्लोजिंग का टाइम नज़दीक है। और bitcoin इस टाइम पे पंप कर रहा है पचास हज़ार नौ सौ अस्सी से बावन हज़ार आठ सौ सैंतालीस के लेवल। ये इस टाइम पे हाई लेवल आप देख रहे हो, है ना, काफ़ी टाइम के बाद आए हैं बावन हज़ार पे, बहुत यहाँ पे दिन हो चुके हैं और bitcoin ने फाइनली हमारी सुन ली। बहुत जल्दी सुन लेता है कहीं ना कहीं, ठीक है, कभी कभी हो जाता है लेट डिले, लेकिन सुन लेता है और सुन ली आज, और बावन हज़ार आठ सौ पे लेवल आ गए bitcoin के। तो सबसे पहला अपडेट आ रहा है डी बॉक्स की तरफ से। डी बॉक्स सोशल, है ना, attention baby Dogecoin has officially been listed on D swap. तो डी स्वैप पे लिस्टिंग हो चुकी है किसकी, बेबी डॉज कॉइन की। काफ़ी टाइम के बाद एक नई लिस्टिंग होती हुई डी स्वैप के ऊपर। तो baby Doge USDT trading is open. Next हम बात करेंगे bitcoin ईटीएफ के वर्ल्ड में क्या कुछ हुआ है, क्या कुछ चल रहा है। ग्रे स्केल ने डिक्रीज किए हैं आज के दिन एक हज़ार नब्बे bitcoin और आठ ईटीएफ ने ऐड किए हैं टोटल पाँच हज़ार तीन सौ सत्तर bitcoin two seventy eight million dollar के। और आई शेयर्स यानी ब्लैक रॉक ने ऐड किए हैं तीन हज़ार दो सौ इक्यासी bitcoin one sixty nine million dollar. Next update है एच बार की तरफ से, हेडेरा की तरफ से। बहुत सारी अपडेट आ रही हैं पिछले कुछ दिनों से या पिछले कुछ टाइम से। तो oracles are now here with Pyth network. एक तरह से आप यूँ समझ लीजिए पार्टनरशिप हुई है एच बार की पिथ नेटवर्क के साथ और paving the way of developer to build the next generation of institutional and retail DeFi product on Hedera. तो एच बार हेडेरा ने हाथ मिलाया पिथ के साथ। पिथ नेटवर्क एक नया कॉइन, एक नया प्रोजेक्ट अभी रिसेंटली आया। नेक्स्ट अपडेट है पॉलीगॉन की तरफ से और पॉलीगॉन का भी एक पार्टनरशिप होता हुआ सेटलमेंट के साथ। Settlement has integrated Polygon Z K EVM into its blockchain. तो यहाँ पे एक सेटलमेंट के मिंट के साथ पॉलीगॉन का पार्टनरशिप होता हुआ और Settlement now support Polygon Z K EVM. Next update के मायने बहुत बड़े हैं और हम काफ़ी टाइम से डिस्कस कर रहे हैं, काफ़ी टाइम। अभी रिसेंटली माइकल सेलर माइक्रो स्ट्रेटजी के आए दिन bitcoin को लेके ट्वीट पोस्ट होता है, काफ़ी बड़े पॉजिटिव हैं, बुलिश हैं, ट्रू लवर हैं bitcoin के। और ऐसे में आप देखो Michael Saylor, MicroStrategy has acquired an additional 3000 BTC। Shares की सेलिंग हो रही है हर जगह। माइक्रो स्ट्रेटजी भी सेल, माइकल सेलर भी कर रहे थे शेयर सेलिंग, कैथी वुड भी कर रही थी। और अगर आप देखेंगे अमेजोन के जेफ बेजोस, कहाँ जा रहा है शेयर को सेल करके पैसा कहाँ जा रहा है? अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि सब bitcoin में आ रहा है, crypto में आ रहा है, नहीं, लेकिन जो bitcoin लवर हैं वो तो bitcoin में ही लेके आ रहे हैं और रिजल्ट आपके सामने है। इससे बड़ी अच्छी न्यूज़ और गुड न्यूज़ नहीं हो सकती कि इक्यावन हज़ार पे भी तीन हज़ार bitcoin खरीद लिए। MicroStrategy has acquired an additional three thousand BTC, एक सौ पचपन करोड़ों के bitcoin, एक सौ पचपन मिलियन डॉलर के हैं ये तीन हज़ार bitcoin. कहाँ खरीदे हैं आप? इस इशारे को समझो, इक्यावन हज़ार डॉलर पे भी bitcoin खरीदे जा रहे हैं माइक्रो स्ट्रेटजी की तरफ से। और रिजल्ट ये है कि आप देख रहे हो बावन हज़ार आठ सौ नौ सौ पे bitcoin आ चुका है, फिफ्टी थ्री का बैरियर तोड़ने को बेताब है और हो सकता है आज रात नया हाई लग जाए, ठीक है, और नया हाई हो सकता है fifty three thousand four hundred, five hundred या फोर फिफ्टी फोर थाउजेंड या फिफ्टी फाइव थाउजेंड का भी हो सकता है। तो एक और खुशखबरी आ गई और बैक टू बैक हर जगह से खुशखबरियाँ आ रही हैं, क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट, मार्केट का माहौल ही ऐसा है कि अच्छी न्यूज़ ही आएंगी और अच्छी जितनी न्यूज़ अच्छी आएंगी उतना अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा। और ये तीन हज़ार bitcoin खरीद लिए और इम्पैक्ट आपके सामने है, ठीक है। और जैसा हमारा प्रिडिक्शन था वो भी bitcoin बखूबी उसको परफॉर्म कर रहा है इस टाइम पे चार्ट्स के ऊपर।
तो ये लीजिए, फाइनली bitcoin ने तोड़ दिया है बैरियर, नया ऑल टाइम हाई लगा दिया है यहाँ पे। ऑल टाइम हाई तो नहीं लगा, लेकिन हाँ काफ़ी महीनों के बाद तिरपन हज़ार दो सौ चवालीस तक आ चुके हैं। जी हाँ, ये आप देखो तिरपन हज़ार दो सौ चवालीस का लेवल और bitcoin इस टाइम पे फायर होता हुआ back to back green candles. और ये ये मार्केट नॉर्मल मार्केट के बिहेवियर नहीं है, ये बुलिश मार्केट के बिहेवियर हैं, ये Bull Run वाली मार्केट के बिहेवियर हैं और ये चांद पे जाने वाली मार्केट के रंग ढंग है, है ना। तो तिरपन हज़ार तीन सौ के लेवल आ चुके हैं, फाइनली बैरियर तोड़ दिया है। और कभी भी चौ फिफ्टी फोर थाउजेंड भी आपको अगर एक ही झटके में दिख जाए तो कोई डाउट मत रखिएगा, क्योंकि मार्केट काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। ये bitcoin का प्राइस आप देखिए कितनी तेज़ी से यहाँ पे बढ़ रहा है, ठीक है। जितनी तेज़ी से हम 2022 में गिरे थे उतनी तेज़ी से आज bitcoin ग्रो कर रहा है, बढ़ रहा है और बैक टू बैक हाई लग रहे हैं। यहाँ पे 2024 का अब तक का हाई आ चुका है 53,400 डॉलर। तो बिल्कुल अभी रुकने का यहाँ पे मूड में नहीं है bitcoin. बावन तिरपन हज़ार पाँच सौ, तिरपन हज़ार छः सौ तक लेवल आ चुके हैं। तो तिरपन हज़ार छः सौ तक आ चुके हैं और कभी भी किसी भी पल bitcoin fifty four thousand dollar के दर्शन करा देगा, क्योंकि चार सौ डॉलर की दरकार है और वो कोई बड़ी बात नहीं है bitcoin के लिए। तो बिल्कुल 53,646 के लेवल आ चुके हैं। नए हाई इस टाइम पे आप देख रहे हैं तिरपन हज़ार सात सौ का लेवल, और ये आगाज़ है एक भयंकर Bull Run का। ये तो अभी एक स्टार्टिंग फेज़ है और अभी तो बहुत लंबा चलेगा, क्योंकि पूरा साल तो ये है, अगला साल भी है, ठीक है। तो पंप डंप वाले माहौल भी रहेंगे, लेकिन डंप के साथ साथ मार्केट पंप ज़्यादा करेगी, Bull Run का ये बेनिफिट है। तो 53,700 डॉलर और crypto कम्युनिटी वेट कर रही है 54,000 डॉलर का, जो बस कुछ ही पलों का यहाँ पे हमको देखने को मिल जाएगा। तो बिल्कुल नेक्स्ट एक्सचेंज को लेके यहाँ पे वार्निंग आती हुई, और ये है बिट फॉरेक्स। वार्निंग किस तरह की है कि इस bit forex the next F T X, F T X वाली पिक्चर सबने देखी, क्योंकि एक्सचेंज ही पूरी दिवालिया हो गई और मार्केट भी बियर रन चल रहा था, मार्केट गिरा और bitcoin के लो लगे। तो यहाँ पे क्या है कि withdrawals halted with no warning. Hong Kong based cryptocurrency exchange Bitforex has now halted user withdrawals for as much as three days. तो जब किसी एक्सचेंज के सिम्टम्स थोड़े ख़राब होते हैं ना, मतलब जैसा एफ टी एक्स वाली पिक्चर थी, तो स्टार्टिंग कैसे होती है, विड्रॉल्स को बंद किया जाता है। अब ज़रूरी नहीं है कि कोई और भी रीज़न हो सकता है, लेकिन क्यों बंद किए हैं, क्या रीज़न कोई और है तो ठीक है, अगर वही रीज़न है तो फिर प्रॉब्लम वाली बात है। तो बिट फॉरेक्स के यूज़र यहाँ पे थोड़ा सा अलर्ट रहें, अपने फंड्स को पहले ही सेव कर लें, क्योंकि फर्स्ट प्रायोरिटी है फंड को सेफ रखना।
लास्ट एंड फाइनल अपडेट है real estate digital investment platform Parcl announces token launch on Solana. तो पार्सल यहाँ पे ये real estate digital investment platform है और ये अपना टोकन लॉन्च कर रहा है सोलाना के ऊपर, इसकी अनाउंसमेंट कर दी है। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी crypto में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक है, ज्वाइन कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।